हेलो फ्रेंड्स वेलकम टुमा यूट्यूब चैनल अल्ट कोई रिव्यूज आज मैं फिर हाजर हूँ एक और वीडियो के साथ और आज की वीडियो का टॉपिक है वीकली समरी रिपोर्ट और तारीक है बारा अगस्ट दो हजार उन्नीस से लेकर अठारा अगस्ट दो हजार तो यह हफता है आउगस्ट और इस हफते में बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स हुई है लेकिन अगर एक ट्रेडिंग के लिहाज से प्राइस मूवमेंट के लिहाज से अगर मैं इस हफते को काउंट करूँ तो इतना जादा उसमें ट्रेडिंग और प्राइस मूवम ऑन गिन फी पिछले साटरे से जो के कल जाकर ओमननाइन होई और आज उसकी ट्रेडिंग स्टार्टों यह आज शाम के टाइम पे मेरा मेरे टाइम जोन के मताबİक आज की शाम में वसक्व करेंडिंग स्टार्ट हुए हो सकता है आप लोगों का डिफ्रेंट टाइम जोन हो तो यह है कि overall जो इस हफ़ते के अंदर अगर हम देखें तो exchange जो है सारा का सारा हफता exchange के around ही circulate करता है अगर मैं इस हफ़ते को नाम दूँ कि the exchange relaunch week तो वो बुरा नहीं होगा क्योंकि इस हफ़ते हमने काफी जादा exchange के अंदर changing देखी है और वो मैं आप लोगों के साथ आगे जाके share करूँगा मैं उसकी videos भी already बना चुका हूँ exchange review, look review और फिर exchange announcement के नाम से और आज भी मैंने बनाई है कि exchange went live तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों के साथ वो announcement share करूँगा जो पिछले Saturday को आया था कि 10.08.2019 को कि the exchange is currently offline, we are implementing the new trading pairs and making AUSD Arbithereum and AUSD Arblight तो इन्होंने कहा था कि हम exchange को offline कर रहे हैं दो नए pairs add करने के लिए और जो exchange का पूरा look है उसको भी change करने जा रहे हैं और एक professional type का look देने जा रहे हैं एक्षेंज को और उन्होंने जो estimated time दिया था वो दिया था 48 से 72, 48 से 42 घंटे ठीक है तो यह announcement था 10.08.2019 का तो यह टेलिग्राम रूम है आर्बिट्रेजिंग का official टेलिग्राम रूम तो यह 10.08.2019 को announcement के बाद exchange offline हो गई थी ठीक है और फिर उसके बाद यह जो दूसरे announcements 11 तारीक को काफी सारे announcements आये थे जो के मैं पिछले हफ़ते की वीडियो में ही आप लोगों के साथ share कर चुका हूँ जिसमें उन्होंने हमें apex का नया look दिखाया था और फिर इन्होंने website को 6 गंटे के लिए बंद भी किया था उसी दौरान और फिर कुछ errors थे उसको भी ठीक किया था फिर website खुल गई थी वापसी और auctions भी perfectly move कर रहे थे ठीक है तो यह सारी पिछले week की update थी और पूरा week तकरीबन exchange offering लेने के बाद कल Saturday से 17 अगस 2019 को हमें इन लोगों ने नियूज दी ठीक है तो फिर्स ली विड़ लाइक दूस भी आर विड़ लाइक तो यह नियूज स्टार्ट कुछ इस तरह से होई कि जाहर है तक्रीबन 48 से 72 गंटे का टाइम दिया जो कि अल्मोस्ट डबल के करीब लग गए तीन दो से तीन दिन कहा जो तक्रीबन 6 दिन से भी कुछ जादा लग गए ठीक है अल्मोस्ट साथ दिन ही समझेंगे सटर्डे से सटर्डे को ही हमें नियूज मिली तो साथ दिन एक्सेंज ओफलाइन रही तो उन्होंने उसके लिए हम से सौरी किया और मेरा जो ख्याल है जहां तक साथ दिन की बजाए अगर दस दिन भी लगते तो कोई बुरी चीज नहीं थी बेसिकर लोग क्योंकि हमें पता है कि हमारे प्लैंस क्या है डेविट के प्लैंस क्या है आ प्लैंस को बनाना चाहते हैं और वो उसके शाप से चल रहे हैं और हमें भी पता है कि एक एक्सजेंज को नया लुक देना उसको पूरा उसका सिस्टम चेंज करना उसकी पूरी कोडिंग चेंज करना कोई आसान काम नहीं है क्योंकि मैं वैब डिजाइनिंग की फील्ड से क्योंकि मी तहलूप लखता हूं और मैंने काम किया है मुझे आती है कर और कि यह वह आसान चीजा ना पड़ता है उसको को छोता सा भी हो वह तो उसको चेक करना पड़ता है कि वह architecture से आरहा था तो ये असान काम नहीं था फाइनली इन्होंने कर लिया सारी टेस्टिंग बेक एंड अपग्रेड्स अपडेट्स चेंजेज इंप्रूब्मेंट्स गोडिंग टेस्टिड हर चीज फुली वर्किंग कंडिशन में थी कल और इन्होंने कहा कि अगले चंद घंटों में हम एक् अग्षेरियम का प्यर आउनलाइन करेंगे जो पहले भी था नए इंट्राफेस पर क्योंकि अभी हमारे पास जो नए प्यर्ट करने हैं उनके लिए डेटा नहीं है ट्रेडिंग डेटा और वो ट्रेडिंग डेटा उसी सूरत में आएगा जब हम एक प्यर की ट्रेडिंग आउन करेंगे जो अल्रीडी अवेलिबल है तो अब वो उन्होंने आर्विठेरिंग का प्यर आउन किया है अब वो ट्रेडिंग डेटा गैदर करेंगे और उसके बाद वो फिर नए प्यर्स को भी एड़ कर देंगे और वो मेक्शोर करेंगे कि फुल मैक्सिमम प्रफॉर दाज चुका हूン लेकिन यह उर्धु वीडियो है इस वजजा से मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं र司ले और अच्डिना नहीं बनाई ह। तो अब यह लास्ट में उन्होंने कहा कि हम जो AUSD है, जो A-Bot में से ट्रांसफर होने system wallet में, उसके भी last steps में है, सारी चीजे बस हो गई हैं, और हम उसको भी किसी भी time online कर देंगे, ताकि आप अपने AUSD को A-Bot से ट्रांसफर कर सकें system wallet में, और उसके बाद अपने system wallet से ट्र transition to the new internal exchange, totally running, जब यह step हम कर लेंगे, तो proper जो new internal exchange का transition हो पूरा हो जाएगा, और काम properly शुरू हो जाएगा, और thank you for giving us this opportunity, Thomas Brown, अच्छा, अब यह कल की update के बाद, सिर्फ exchange का look live हो गया था, trading live नहीं हुई थी, और अब जो है, आज Sunday 18 August 2019, शाम के टाइम पर ही हमें एक और update मिली, तक रिवन almost 24 गंटे बाद, ठीक है, के dear ARB nation, we would like to announce that the internal exchange pairs, ARB Ethereum is live for trading, everything is tested out and functioning as planned, we will make sure, make the AUSD ETH and ARB AUSD pairs live soon, thanks ARB trading team, तो यह इन्होंने हमें news दिया है, कि हमने जो पुराने pairs, पुराना pair था, ARB Ethereum वाला, जो यह है उपर, टॉप पे आप देख सकते हैं, sorry, यह page change हो गया, यह टॉप पे आ रहा है, ARB Ethereum का pair, यह इन्होंने trading के लिए live कर दिया, और जैसा कि आप देख भी सकते हैं, कि यह सारी market rescue में trading हो रही है, ठीक है, और यह live trading जारी है, ARB Ethereum की trading शुरू हो चुकी है, अब वो इससे data gather करेंगे, और इस data के मताबिक वो नए pairs add करेंगे, तो exchange अब बहुत अच्छी लग रही है, पहले के मुकाबले में, काफी खुबसूरत, काफी अच्छा look, काफी अच्छा view आ रहा है exchange का, जो देख के बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है, अब उमीद करते हैं कि as soon as possible नए pairs भी add हो जाएं, ताके जो लोग ABOTS से अपने AUSD ट्रांसफर करके उससे ट्रेडिंग करना चाते हैं, वो भी start कर सकें, और फिर इसके इलावा Apex भी live हो, क्योंकि Apex भी इस महिने के end तक expected है के live होगा, तो ये सारी चीजें, मतलब आप प्रॉपर ट्रेक पे जा रही हैं, अब हम देखते हैं कि ये जो आने वाला आफता है, इसमें हमें दो चीजें expected हैं, एक तो नए pairs होना, और ABOT का transfer process शुरू करना, जो कि ABOT से system wallet और system wallet से ये है क्या नाम है, internal exchange, अचा एक दूसरी update मैं आप लोगों को देता चलूं, जो इस हफते के अंदर एक और update थी, कि exchange के साथ withdrawal भी offline हुए थे, वो withdrawal exchange की news आई थी Saturday वाले दिन, लेकिन वो जो withdrawal थे, वो Thursday वाले दिन ही आपसी खुल गए थे, exchange खुलने से दो दिन पहले, जैसा कि इस वीडियो के इस वीडियो के स्टार्ट में बताया, प्रॉपरली एक्सचेंज के अराउंड अराउंड सर्कुलेट किया, और इस वीक के अंदर दूसरी कोई इतनी जादा नियो नहीं थी, हाँ ये थी कि Apex का लोग चेंज हुआ, लेकिन वो सारी नियूस पिछले वीक में थी, ये वीक में सिर्फ दो नियूस थी, जो कि मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, एक exchange का लोग खुलने की लोग, और एक trading live होने की नियूस, और तीसरा withdrawal reinstate होने की नियूस, वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर कर चुका हूँ, तो अब उमीद करते हैं, आने वाला हफता इस हफते से बहुत ज़्यादा बैटर होगा, हमें और भी काफी सारी अपडेट्स देखने को मिलेगी, इन्शाल्ला, लाइक ने pairs ad होने है, AUSD का transfer process शुरू होना है, तो उमी नेक्स्ट वीक कैसा रहता है, अब हम नेक्स्ट वैसे तो मैं डेली वीडियो बनाता रहूंगा, लेकिन आप वीकली summary report के साथ अब हम अग्रस के मिलेंगे, इसी के साथ इस वीडियो का एक्तताम करता हूँ, उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, प्लीज लाइक कीजेगा, शेर कीजेगा, कमेंट कीजेगा और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजेगा, वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया, अपना दोस्तों, रिष्टदारों और गिर्दोनवा के लोगों का सबका ख्याल रखिएगा, अल्लहाफिस